नमस्कार, live cities में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ प्रीति झा। BPSC शिक्षक भर्ती की दूसरी बहाली शुरू होने वाली है। जी हां, दरअसल अक्टूबर में इसके लिए आवेदन जारी हो जाएंगे और नवंबर में इसके एग्जाम भी ले लिए जाएंगे। कुल एक लाख पदों पर यह बहाली होगी। इसके लिए शिक्षा विभाग की तरफ से सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को कहा गया था कि अपने अपने जिलों की जो खाली पदों की लिस्ट है वो आप जारी करें, जिससे एक आंकड़ा जो है वो सामने आ सकता है। देखिए, अब इस बीच समस्या ये आ गई है कि अब जिलों ने अपने स्तर से लिस्ट तो जारी कर दिया है, भेज भी दिया है कि कितने पद हैं, लेकिन इसमें सबसे बड़ी समस्या यह है कि जितनी वैकेंसी है उससे ज़्यादा खाली पद ही सामने आ गए हैं। अब इसको लेकर शिक्षा विभाग क्या कुछ निर्णय लेगा यह भी देखने वाली बात होगी। और जैसे शिक्षा विभाग ने ये कहा था कि सभी डीईओ जो है अपने अपने स्तर से आप तमाम चीज़ों की जो लिस्ट है वो तैयार करें और वो लिस्ट आप हम तक भेजें, जिससे एक आंकड़ा जो है वो हमें पता चल सकता है। बता दें आपको कि बिहार में जिलों ने पद की अधिक रिक्तियां शिक्षक भर्ती को लेकर भेज दी है। जिलों से भेजी गई पदों पर BPSC परीक्षा के आधार पर ही नियुक्तियां होनी है। विभिन्न जिलों में से आ, मिली जो पद है उसकी समीक्षा में गड़बड़ी का भी खुलासा हुआ है। दरअसल मधुबनी, पश्चिम चंपारण समेत कई जिलों से पद से अधिक रिक्तियां जो है वो भेज दी गई है। प्रमोशन के लिए पद सुरक्षित रखने के नियम का भी जो पालन है वो नहीं किया गया है। मुजफ्फरपुर सहित सभी जिलों में करीब 24 घंटे में दोबारा रिक्ति की रिपोर्ट मांगी गई है और विभाग ने इसे लेकर नया फॉर्मेट भी जारी किया है और इसके आधार पर ही पद और जो रिक्तियां हैं उसकी रिपोर्ट भी मांगी गई है। अब इस रिपोर्ट के बारे में बात कर दें तो यह रिपोर्ट पहले 9 जून तक ही मांगी गई थी। अब एक बार फिर से अब जो नया फॉर्मेट तैयार हुआ है उसी के अनुसार जो खाली पद है उसके लिस्ट जारी की जाएगी। ये लिस्ट जो है डीईओ को देना है। वहीं पश्चिम चंपारण, कटिहार, दरभंगा, सारण, सिवान, पूर्वी चंपारण, मधुबनी आदि की समीक्षा में यह पाया गया है कि अधिक रिक्त की रिपोर्ट भेजी गई है। वहीं कई जिलों द्वारा उच्च माध्यमिक शिक्षक और 50% प्रमोशन देने के लिए पदों को भी नहीं छोड़ा गया है। ऐसे में इन जिलों के साथ सभी जिलों को भेजे गए प्रतिवेदन को भी समीक्षा के आवश्यक ये जो है निर्देश दिए गए। तो अब देखिए, कुल एक लाख पदों पर बहाली होने वाली है और ये दूसरी बहाली निकलने वाली है। आपको मालूम है कि एक लाख सत्तर हजार पदों की बहाली जो है वो कंप्लीट लगभग हो गई है। ये अभी प्रोसेस में चल रहा है, एग्जाम हो चुका है, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का काम जो है वो भी हो गया है। और इसके बारे में BPSC के अध्यक्ष Atul Prasad ने ये जानकारी भी दी है कि जो रिजल्ट है वो अक्टूबर के महीने में जारी कर दिया जाएगा। और वहीं अब दूसरी बहाली आने वाली है जो कि कुल एक लाख पदों पर बहाली होगी और अक्टूबर में ही इसके लिए आवेदन जो है वो जारी हो जाएंगे और नवंबर में इसका एग्जाम भी हो जाएगा। अब देखने वाली बात यह होगी कि जहां शिक्षा विभाग की तरफ से सभी डीईओ से कहा गया था कि अपने अपने जिलों का आप खाली खाली पदों की जो लिस्ट है वो जारी करें। तो ऐसे जो गड़बड़ियां सामने आई है और नया फॉर्मेट जो तैयार हुआ है, इसमें अब क्या निकलकर सामने आता है? क्या फिर से जितनी बहाली उससे ज़्यादा ही पद निकलकर सामने आएंगे या फिर कुछ और होता है? चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।